दोस्तों पेशे से एडवोकेट 31 वर्षी अरजोच सिंग बंस बगवतमान गोवर्मेंट में पंजाब केविनेट के सबसे कम उमर के मंत्री बनाए गई हैं जैसे बाते जानकर मुझे इसा लगा हरजोच सिंग बंस की स्ट्रगल स्टोरी आप तक जरूर पहुंचानी चाहिए ताकि इस देश के युवाओं को एक नई प्रणा मिले तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों इस कहानी की सुरुवात होती है 1990 में जब पंजाब के रोपर डिस्टिक में स्री आनपुर साइब तसेल के गमीरपुर गाओं में एक वैल सेटल रोयल फैमिली में हरजोच सिंग का जनम हुआ जिरके पिता सोन सिंग बंस का सपना था बेटे को एक दिन पड़ा लिखा कर तगड़ा वकील बनाऊँगा तबी से लोधियाना से अपनी स्कूलिंग के बाद अर्जोच सिंग ने पंजाब यूनिवस्टि से बी ए ओनर्स और एलेलबी तक हायर एजुकेशन कम्पलीट की और इंटरनेस्टल हुमन राइट्स एजुकेशन के लिए लंदन चले गए जो पेशे से आज हरियाना एंट पंजाब हाई कोर्ट में कवालिटी एडवोकेट है दोस्तों अर्जोच सिंग बंस की कवालिटी एजुकेशन जीवन सैली और बहुत छोटी उमर से उनके स्ट्रगल को देखते वे आम आदमी पार्टी ने उन्हें 2017 विदान सबा चुनाओ में 26 साल की उमर में सानेवाल विदान सबा से अपना उमीदवार बनाया मगर अर्जोच सिंग चुनाओ हार गए जिने बहुत जल्ड पार्टी ने पंजाब प्रदेश का मुख्य परवक्ता बनाकर रास्त्रिय कारिये करणई में सामिल किया जिने एक बार फिर 2022 विदान सबा चुनाओ में उन्हें सरी आननदपुर साहिद विदान सबा से अपना उमीदवार बनाया मगर कहते हैं न जो खेत हल चलाने से दुखी हो वो कभी अनाज पैदा कर नहीं सकता और जिस पत्तर को थोड़े की मार से दर्द हो वो कभी तरासा नहीं जा सकता कुछ इसी तरह विरोधियों की नजाकत को समझते वे अकरामक और तेज़त रास सैली की अरजोट सिंग ने आपकी बार तगड़ी कंपेनिंग की और कॉंग्रेस के रणा केपे सिंग को 40,000 से अधिक मतों से राकर जीत दर्ज की जिने बगवतमान गोवर्मेंट में सबसे कम उमर का केबिनेट मंतरी बनाया गया है जो बेहत काबिले तारिफ है तो दोस्तों ये थे अरजोट सिंग बंस अगर आप अरजोट के फैन हैं तो इस वीडियो कर दो लाइक और चैनल को कर दो सब्सक्राइब वीडियो को एंड तक देखने के लिए थेंक्यू सो मुझ